तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम कटिंग करेंगे, ये जो है एक मीटर कपड़ा है, इसमें हम कटिंग करने वाले हैं आज लंगोट। जी हाँ, ये हम लंगोट कटिंग करेंगे। ये जो लोग गांव में रहते हैं वो इसको समझते हैं, लंगोट जो पहलवान लोग पहनते हैं लंगोट, वही लंगोट कटिंग करेंगे एक मीटर कपड़े में। तो देखिए सबसे पहले जो है हमने इस तरह से सवा इंच पे मार्क कर लेंगे। इसमें भी जो है नाड़ा लगता है, तो नाड़े के लिए हमने किनारे करने के साइड से सवा इंच कपड़ा निकाल लेंगे पूरे एक मीटर के लेंथ में, जिसका हम नाड़ा बनाएंगे। देखिए ये जो है ना लंगोट, इसको बहुत कम लोग ही सिलना जानते हैं। जो गांव में पुराने टेलर है वही लोग जानते होंगे इसकी कटिंग किस तरह से की जाती है। अब देखिए ये अब कपड़े को हमने निकाल लिया है। इसके बाद जो है हमने इसी तरह एक मीटर के लेंथ में कपड़े को फोल्ड करेंगे चौड़ाई में, लगभग हमें फोल्ड करना है सात इंच, ठीक है। देखिए एक बार इसको हम देख लेंगे। देखिए ये हमारा जो है सात इंच में तैयार चाहिए, तो हम इसको फोल्ड करेंगे, इसको हाँ फोल्ड करेंगे साढ़े सात इंच में, जिससे हमें सिल के इसको सिलना है अभी। सिलने के बाद हमें सात इंच कम से कम इसको तैयार चाहिए। ये इसका पोछौटा बोलते हैं, हमारे इधर तो पोछौटा बोलते हैं, आपके इधर क्या बोलते हैं मुझे कुछ आइडिया नहीं है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए इसका कटिंग तो बहुत ही इजी है। अब ये जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है, अब इस कपड़े में जो है हमें हमें आसन का जो बनाना है, जिसमें हमारा आसन बैठेगा, सीट उसको बोलते हैं। देखिए कपड़े को भी इस तरह से हम फोल्ड करेंगे क्रॉस में, ठीक है। कपड़े को इस तरह से फोल्ड करेंगे, ये हमारा एक तरफ का रुमाली टाइप का बनेगा तिकोना, एक तरफ का फोल्ड कर लें। अच्छा इसमें एक चीज़ और है, अगर हैवी साइज है तो जो हमने नाड़े के लिए निकाला था वो नाड़ा नहीं निकालेंगे, ठीक है। पहले हम अपना लंगोट का वो निकाल लेंगे पोछोटा, इसके बाद इस तरह से करेंगे थोड़ा, क्योंकि इस तरह से चौड़ा होता है। अब देखिए ये जो हमारा कपड़ा है ये एक मीटर में है, तो ये ज़्यादा है तो हमें कपड़ा भी कम करना पड़ेगा। हमें इस तरह से चेक कर लेना है कि हमें कितना कपड़ा चाहिए फोल्ड करके। जो हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा है हम निकाल दे रहे हैं। अब देखिए इसको बिछाना है इस तरह से, आपको खुद जब समझ में आ जाएगा थोड़ा, इसको प्रैक्टिकली करना पड़ता है इस तरह से। देखिए इस तरह से हमारा होना चाहिए, और नीचे का पीस जो है पौना इंच में बाहर होगा क्योंकि उसको फोल्ड करना है। और ये हमारा उनतीस तीस इंच तक बनना है, ठीक है। बस यही है इसका कटिंग। देखिए इस तरह से, तो इसका कटिंग समझ लीजिए पूरा ही हो चुका है, बस अब हमें इसकी स्टिचिंग करना है। तो इसका कटिंग जो है बहुत ही इजी है, हाँ सिलने में थोड़ा टफ है। तो चलिए चलते हैं मशीन पे और देखते हैं इसका स्टिचिंग का वीडियो।
तो सबसे पहले जो है देखिए हमारा जो हमने सात, साढ़े सात इंच चौड़ा कपड़ा काटा था, इसको सिलना हमें यहाँ से, ठीक है। जिस तरह से हमने साढ़े चौड़ाई में कटिंग किया था, इसको इसी तरह से लंबाई में एक दाब पे सिलाई इसको चलाना है पूरा ऊपर से नीचे तक। इसको सिलाई चलाने के बाद जो है हमें इसको जो फोल्ड पलटी करना पड़ेगा। तो पहले सिलाई चला लेते हैं, उसके बाद मैं बताता हूँ इसको। अभी एक और इसमें स्टिच करना है, वो किधर से स्टिच करना है अभी हम बताते हैं इसके बारे में आपको। देखिए पहले पहले हम सीधा इसको स्टिच कर दिए। इसके बाद जो है ये जो हमारा स्टिच है ना, उसको सेंटर में रखना है। देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है। सेंटर में रखने के बाद एक तरफ का मुंह हमें इसको बंद करना पड़ेगा। मुंह बंद करने के लिए इसको भी हमने दाब पे सिलाई चला देंगे इसको। अब जो है दाब पे सिलाई चलाने के बाद अब जो है इसको हमें अंदर के साइड में फोल्ड करके पलटी कर लेना है, जिससे जो हमारा सिला हुआ कप है वो अंदर चला जाएगा। ये उल्टा था, अभी सीधा करना है अभी हमें इसे। सीधा करने के लिए अभी जो हमारा नोक है, नोक को हम अच्छे से किसी नुकीली नुकीली चीज़ से बाहर निकाल लेंगे। तो ये जो हमारा है हो गया है। अब इसको हम बस इसी तरह से रखना, अब बाद में इसको अटैच करना हमारे अपने आसन जो बना लेंगे उसमें, ठीक है। ये हो गया है, इसको रखते हैं साइड में। इसके बाद जो है हमने आसन के लिए कपड़ा कटिंग किया था, ये इसको लंबाई में इसी तरह से फोल्ड करके ज्वाइन करना है ऊपर का एक भाग। आपने देखा हमने इसको जिस तरह से हमारा लंबा था जितना कपड़ा, उस कपड़े को हमने डबल फोल्ड किया। फोल्ड करके ऊपर इसका एक तरफ का मुंह पकड़ के हमको सिलना है बस। सिलने के बाद इसको पलटी कर देंगे। इसका भी जो हम सीधा करना बोलते हैं इसको। देखिए ये इस तरह से बन जाएगा। देखते हैं बिल्कुल तिकोना बन गया ये हमारा। अब जो नीचे हमारा एक कपड़ा है, जैसे बताया था हमने पौना इंच में एक्स्ट्रा रखना है, इस कपड़े को इस पर पकड़ के फोल्ड करना है। इस पर हम जो है लप्पे सिलाई चलाएंगे। इसको फोल्ड करने से हमारा जो ऊपर वाला भी कपड़ा है, जो तिकोना हमने बनाया है, उसको इसमें दबा लेना है।
कुछ इस तरह से फोल्ड करना। अगर ये हैवी साइज़ रहेगा तो हमने आपको बताया पहले कि अगर थोड़ा हैवी साइज़ में है तो जो हमने नाड़ा के लिए कपड़ा निकाला था, वो नाड़े का कपड़ा इसमें हमें नहीं निकालना पहले। वो नाड़ा कपड़ा हमें कपड़ा कम पड़ेगा तो कहीं से ज्वाइंट करके हम नाड़ा बना लेंगे, लेकिन नाड़ा के लिए बाद में देखेंगे पहले। हम इसका लग पछोटा निकाल लेंगे सात इंच तैयार के लिए, साढ़े सात इंच कटिंग करके। अगर खोल के कटिंग करेंगे तो पंद्रह इंच होता है। अब देखिए ये जो है हमारा, ये भी रेडी हो चुका है। ठीक है, अब इसको रेडी करने के लिए अब हमें बनाना पड़ेगा इसका नाड़ा। ठीक है, डोरी जिसको बोलते हैं हमारे तरफ़, नाड़ा भी बोलते हैं। उससे पहले है जो हम इसको इसमें अटैच कर लेते हैं। अब देखिए अटैच किस तरह करना हमको, ये जो हमारा ये सिलाई दिख रहा है दोनों, इसका सेंटर सेंटर है, हमको इस पर रख के देख सकते हैं। जिधर भी कोना बना हुआ है ना, उधर ही हमको इसको अटैच करना है। इसको पलटी करेंगे। पलटी करने के बाद इसमें हम लप पे सिलाई चला देंगे। तीनों तरफ़ से इस पर हम लप पे सिलाई चलाएँगे। इसमें अब चाहें तो सिलाई बिल्कुल हम भर भी सकते हैं एक एक दाब पे, चौड़े पे, या चाहे तो सिर्फ़ सिंगल सिलाई पे ही इसको आप अटैच कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। इसको खूबसूरत बनाने के लिए आप इसमें लोग सिलाई भरते हैं। देखिए इसमें जो है हमारा सिलाई पूरा हो चुका है। लगभग लगभग ये हमारा लंगोट जो है अभी स्टिच पूरा हो चुका है, बस हमें यहाँ पर नाड़ा जोड़ना है। चलिए नाड़ा बना लेते हैं हम इसका, जो हमने पहले कटिंग किया था कपड़ा। नाड़े की चौड़ाई भी कम से कम हम आधा इंच रखना है, इससे कम नहीं रखना है, कम से कम आधा इंच रखें। तो देखिए जो हमारा दोनों ये नाड़ा जो है बिल्कुल बन के तैयार है, बस हमें इसमें इसको अटैच करना है। दोनों जो कोने बने हैं साइड में दोनों तरफ़, इस पर जो है हमें एक इंच सवा इंच चढ़ा के इसको अच्छे से मजबूती से स्टिच करना है, ताकि ये कभी खींचने में इसकी सिलाई टूटे ना। इसी तरह से दूसरी तरफ़ का भी नाड़ा हम लगा लेंगे।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोगों का ये हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटी को प्रेस करके ऑल पर रख दें, जिससे कोई हमारी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप हमारे वीडियो को वॉच कर सकें। देखिए हमारा बिल्कुल नाड़ा तैयार हो चुका है।